Hello student Maharashtra SSC board class tenth के स्टूडेंट हो। तो यार बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हम लोग की जो बोर्ड की ANSWER SHEET होती है, वो एक बार हमको दिखाओ। तो देखो इस तरीके की आपकी ANSWER SHEET होती है, पहला पेज आपका इस तरीके का होता है। अब इसमें क्या क्या डिटेल होती है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो, सबसे पहले आपको सबसे ऊपर दिख रहा है सीट नंबर। अब यार सीट नंबर कहां से मिलेगा? तो जब आपकी एडमिट कार्ड डिक्लेयर होगी तो आपको आपका सीट नंबर मिलेगा। तो Ankit Singh को सब्सक्राइब करके रखो, जैसे ही एडमिट कार्ड डिक्लेयर होगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो वो आपको ना पहले फिगर जो आपका होगा seat number A zero nine zero जो भी होगा वो लिखना है। फिर उस सीट नंबर को ना आपको वर्ड्स में लिखना है। वर्ड्स में ऐसे कि अगर जो भी आपका जो हॉल टिकट नंबर होगा उसको वर्ड्स में लिखो। जैसे अगर नाइन है तो नाइन, फोर है तो फोर, ठीक है, उस तरीके से। फिर आपको नीचे जो है सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, तो आपको आपका सिग्नेचर करना है, ठीक है। और नीचे इन्विजिलेटर सिग्नेचर, तो वो जो वहां पर आपके क्लास में टीचर होगा वो साइन करेगा, ठीक है। अब यार यहाँ पे आपको एक सेंटर नंबर दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये सेंटर नंबर आपके जो एडमिट कार्ड होगा उस पर होगा, तो वो आप लिख लेना, सबके लिए सेम होता है, ठीक है। अब यार ये इधर देखो, यहाँ पे लिखा है candidate should paste the barcode sticker here, तो आपको यहाँ पर बारकोड चिपकाना होता है। तो वो जो है आपके क्लास में इन्विजिलेटर होगा वो मोस्टली चिपका देगा, तो उसका ज्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। अब नीचे आ जाओगे तो यहाँ पर क्वेश्चन पेपर सेट कोड। अब आपको ना अलग अलग सेट कोड में पेपर दिया जाता है, ए बी सी डी, तो आपको जो मिलेगा वो आपको लिखना होगा, ठीक है। तो आपके वो क्वेश्चन पेपर पे होता है, तो वो वहीं पर लिखना होता है। अब नीचे आओगे तो नीचे सब्जेक्ट, तो आपका कौन सा सब्जेक्ट है वो लिखना है। फिर पेपर बताना है, पेपर का जो कोड होता है जीरो वन जीरो टू जो भी है, ठीक है। सब्जेक्ट यानी कि कौन सा पेपर है आपका, इंग्लिश, हिंदी, अलजेब्रा, ज्योमेट्री, ठीक है। अब आपको बताना है डेट, तो उस दिन डेट क्या है वो बताना है। और लैंग्वेज ऑफ आंसर, कि आपका लैंग्वेज ऑफ आंसर क्या है, तो मोस्टली जो इंग्लिश है, हिंदी है, कौन सा आंसर किस मतलब लैंग्वेज में आप लिख रहे हो, ठीक है। तो इतना कुछ आपको लिखना होता है। ये आपके बाकी ये जो सब दिख रहा है ना, ये सब आपके लिए नहीं होता, ये सब जो आपका ANSWER SHEET चेक करता है उनके लिए होता है, ठीक है। तो बस यही चीज आपको मोस्टली करनी है। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो। वीडियो एंड करता हूँ, थैंक यू।